नमिश्कार, उत्राखंड मुक्ति विश्विद्यले में आप सभी का स्वागत है जैसा कि हम सभी जानते हैं, विश्व स्वास्त संड़तन प्रति वर्ष अक्टोबर महा में विश्व मांसिक स्वास्त दिवस मनाता है जिसकी हर वर्ष एक ठीम निश्चित की जाती है, उसी तरीके से इस वर्ष भी मांसिक स्वास्त संब्धी ठीम निश्चित है जिसका उदेशी है कि हम लोग पूरे वर्ष भर मांसिक स्वास्त के छेतन में कारी करें लोगों में इसके प्रती जाग रुपता बढ़ानी के लिए विविन गतिवी दियां करें ताकि सभी लोग मांसिक रूप से स्वाश्त रह सकें और मांसिक रोगों से दूर हो सकें इन ही सब मांसिक स्वाश्त सम्मंदी मुद्धू पर बातचीत करने के लिए आज हमारे बीच उपस्तित हैं डॉक्टर यूराश्पंथ जो केक मुनवेग्यानिक हैं और उनसे बात करने के लिए मैं आपके बीच उपस्तित डॉक्टर सीथा दूराश्पंथ आपका बहुत स्वागत है आप मारे स्टुडियो में मैं समय में समय को जैसा आँस हम सभी जानते हैं की मांसिक श् Field कि के बारे में बरात्मान में देख तो ऊबिए खुल के बात नहीं करना करना जिस तरीके से शारिजिक स्वास्ते के लिए लोग छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हैं, छोटी-छोटी बीमारें होने पर डॉक्टर के बाहर जाते हैं, लेकिन मानसिक स्वास्ते के प्रतीज़ा रुपतर्म अभी भी कमी है, तो मैं आप से जानना चाहती हूँ कि आ जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं या कुछ लोग इस बात से अंजान भी होंगे, कि प्रतेव वर्स 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्त दिवस मनाया जाता है, और इसको मराने का मुख्योग देश यही है कि जैसा भी डॉक्टर सीटा न भी आपको बात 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 बताया कि हर व्यक्ति अपने सारीरिक स्वास्त के लिए चिंतित रहता है और काफी कुछ ऐसे गतिविदिया, क्रिया कलाप या एक्टिविटीज करता है जिससे कि वो सारीरिक रूप से स्वास्त रह सके, लेकिन कोई भी व्यक्ति लगबग संख्या नगन्य है, बहुत कम इस देश में या इस विश्व में हैं, जो अपने मानसिक स्वास्त को लेकर के बहुत ज़्यादा गंभीर और चिंतित रहते हैं, या इसके प्रति वो कुछ ऐसे कार्य या उपाय नहीं कर पाते हैं, जिससे कि वो मानसिक रूप से समाज में स्वस्त रह सकें, तो इसी उद करते हैं, जो कि व्यक्ति को मानसिक स्वस्त रखने के लिए प्रेडित करता है, जैसा कि सभी लोग आप जानते हैं कि मानसिक स्वास्त, मानसिक स्वास्त के को अगर हम आम रूप में सोचें कि एक धार्णा सी है कि जो व्यक्ति को मानसिक रोग नहीं है, वो मानसिक स्वस्त लेकिन वास्विक्ता कुछ इससे हटके है, ऐसा नहीं कि जिस व्यक्ति के अंदर कोई मानसिक रोग नहीं है, वो मानसिक रूप से सौस्त है, जैसा भी हम हालिया इस घटनकरम में देखें, पूरा विश्व इस समय COVID-19 के पैंडेमिक के दौर से गुजर रहा है, और इस दौर में बहुत से लोग कई प्रकार के मानसिक तनाव, दबाव, चिंता और अफसात, और यहां तक की आत्मतिया जैसी प्रवर्ति, इस तरह के दौर से व्यक्ति गुजर रहा था, और इस पैंडेमिक ने हमारे मानसिक स्वास्त पर बहुत बड़ा प्रभाव डाला है, जैसे कि आप हम सभी लोग जानते हैं कि अगर किसी को COVID positive कोई भी व्यक्ति हुआ है, तो उनकी संख्या आगर हम पूरे विश्व में देखें या देश के अंदर देखें, कुछ निश्चित संख्या है, लेकिन COVID-19 ने सारीरिक स्वास्त की तुलना में मानसिक रूप से व्यक्ति को ज़्यादा प्रवावित किया है, इसलिए हमें जरुड़त है कि हम मानसिक स्वास्त दीवर्स के अफसर पर इस वर्स इतनी इस तरह की गोस्टी और लोगों में चेतना जगाने के लिए कारे करें, ताकि व्यक्ति भविश्व में आने वाली किसी भी विप्रीत परिसित्यो का सामना कर पाए, आम तोर पर यह देखा जाता है कि मानसिक स्वास्त है क्या, मानसिक स्वास्त के अगर हम जहां तक बात करें, हम किसी भी परिवार में या समाज में अपनी सीमाओं को जो भी हमारी कैपेसिटी है या जो भी हमारी योग्यता है, उन सीमाओं को समझते अपनी सीमाओं को समझते वे एजस्मेंट करने में सफल हो पाता है और कुछ ऐसा कारिय करता है जो उसके खुद के लिए और समाज के लिए लाबदायक होता है वह व्यक्ति मानसी रूप से स्वास्त है और समाज की वे रक बते वे लिए लग पने चले जाते हैं करते हैं और किसे भी परिस्तिति में आरम सी अट अपन के लिए लिए ठीये तो आप यह बताईए कि वह सबेतों कौन सी परिस्तेतियां होती हैं, ऐसी कौन सी दर्शाएं होती हैं, जिन से ब्यक्ति को समाई जन में कठनाई होती है, वो कहीं ने कहीं मानसिक अस्वासता की ओर अबढ़ जाता है, आप उन थोड़ा सा उंकार ओर उपर परकाश्टा लिए। बिल्कुल, जैसा कि आप हम सभी लोग जानतें कि कई प्रकार की मानसिक क्या ऐसे मापदंड हैं जिन से हम माने की या क्या ऐसे तरीके हैं जिनको अपना करके हम लोग मानसिक रूप से स्वस्त रह सकें, जैसे मानसिक रूप से स्वस्त रहने के लिए कुछ महत्पूर्ट ची तो इसका सीधा प्रभाव हमारे मांसिक स्वास्त बढ़ी पढ़ता है, इसके अलावा हम अपने जीन, जीवन में तनाव और कुछ विपरीद परिस्तियोतों में हम इस तरह से समयजन करें कि हम अपने जीवन के जिस उदेश के लिए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं उनको हम प तो अगर हम रोज मर रहा की जीवन मेरा तो यह मानना है कि हर घंटे, हर मिनट के लिए व्यक्ति को कुछ लक्स निधारित करके उस लक्स के पीछे व्यक्ति को चलना पड़ेगा, यह अलग बात है कि उस लक्स को हांसिल करने में हम असफलता मिल सकती है, लेकिन फिपुना ह हमारे पास जीवन में हर दिन के लिए कुछ ना कुछ एक कारी निश्चित रहेगा, जैसे सुबह उठने से लेकर के अपने ड्यूटी हैं या दूसरी चीज हैं और साम को घर आने तक परिवार के सांथ समय गुजारना, सांथ निकलना, सांथ गुमना, इस तरके कई ऐसे का हमारे पूरा हमारे दैनिक दिन चरिया हमारी बनी रहेगी, तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा कि हम अपने जीवन में एक अच्छा एजस्मेंट कर सेंगे और हम मांसी गुरूप से स्वास्त रहेगाए ड्यक्ति के जीवन में कुछ निश्चित ऐसे कारण होते हैं या कोई ऐसे फैक्टर है निश्चित जिसके वज़े से उनका मांसीग स्वास्त प्रभावित होता है या वो मांसीग रोगों के तरफ को जाते हैं आप उन कारणों के बारे में तोड़ा बहुत जान करे दीजिए बिलकुम, ड.सीता या आपने बहुत अच्छा सवाल पू त CC, आप या आप जान कुछ इंवाडसी के रूखा है जिनको फीजिकल primary factor सब्सक्तर करता हैं दूसरे कोई जैर्न फिर्न फ्क्टर प्रच्टर है जियंको कैते है जैसे फीजिकल फैक्टर मीचित कर तो justeा जिसमें सबसे हम इमपोर्टिए साहर है साहीना, छसीजिध रशन तो सारी रचना के अलाव कुछ फिजिकल हेल्थ। अगर कोई व्यक्ति किसी गंभीर प्रेकार की सारी भीमारियों से अगर गरस्त रहता है तो उस व्यक्ति में भी निश्ची दूप से तनाव और कुछ तनाव को सहने की संता उस व्यक्ति में कम हो जाती है। इसके अतरिडयित, व्यक्ति का बुड़ी कही स्टेडीस, ऑस व्यक्ति ज्यादा इंटेलिजेन्ट रहा है वर्टित प्रिस्तितियों से कैसे निकल के बाहर आए ऐस व्यक्तिय में इस बात बहुत को भौच अतरिकति आर्फित निकल कशे है इसके लाग कई psychological factor, कई social factor है, कई family factor है, कई environmental factor है, जैसे सबसे इसमें important बात है परिवार या घर का वातावरण, जो हम सुरू से इस बात पर focus भी करते हैं कि बहुत महत्पूर्ण है कि हमारे घर का वातावरण या environment कैसा है, अगर किसी ऐसा परिवार जहां अक्सर माता पिता के बीच में लडाई जगडा फसाद होते रहता है या परिवार में कोई विक्ति है जो किसी प्रिकार करना से का आदी है, उस परिवार में विक्सित होने वाले बच्चे, उस परिवार में जिन बच्चों का विकास होगा, उन बच्चों में निश्चित रूप से भईस में आ कि कई ऐसे परिवार जो कि माता-पिता अपने बच्चों को एक time नहीं दे पाते हैं, बच्चों से बात करने का उनका time नहीं रहता है, उस तरह की भी बच्चे divert होते हैं आगे चलके और उनका मानसिक स्वास पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, तो इसी के लिए बहुत important और हम अक्सर अपनी कई गोस्टियों में इसको focus भी करते हैं कि बच्चे को एक माहौल घर पर मिलना चाहिए, माता-पिता क्योंकि इस भागदौर बरी जिंदगी में हम देखते हैं कई जग दोनों parents, माता-पिता, दोनों किसी आजविका में लगे हैं और वो बच्चे को एक अच्छा मनवेगनिक विकास घर पर हो सके और बच्चा समाज का में अंग बन सके जैसे कि आपने बताया कि मानसीख स्वास्ते को जो मुखिरों से अगर हमाने परभारित करने वाले कारणों में हमारी परिवार का माहौल है और कुछ हत्र ब्यक्ति की गुद्धी भी आ परिष्टियां होते उसके सामने उनसे हर ब्यक्ते अलगला तरह से परभावित होता है जाहे वो महिला पुरुष के हैं चाहे आई वर्ग के आदार पर करें तो आप हमें बताये कि क्या मानसीख स्वास्त का खत्रा कुछ विशेष वर्ग हो रहता है कि विशेष आई मानसीख रोग से अचुता नहीं रहा है अगर हम करें जन्म से लेकर के अगर हम व्रद्धा वस्ता की बात करें तो हर वर्ग में कुछ अलग अलग प्रकार के मानसीख रोग पाई जाते हैं जो कि किसी जैसे बच्चों के अंदर कुछ चाहिड़्ूट डव्लमेंटर लिस अगर समलोग बोलते हैं उसमें कई तरह की बीमारियां भी समाज में बहुत ज्यादा देखने को मिलती हैं जिसमें mental retardation है जिसके अंदर autism है बहुत सुनने में आता है autism एक प्रकार का मानसीरूग को जो बैक्चों में पाई लाता है अधिकांस ता इसके अलावा ODD है Oppositional Deficient disorder होता है जिसमें बच्चा बहुत जिद्धी सभाव का और सर्विरोधी कार करता है इस तरह की कई ऐसी बीमारियां जो बच्चों में पाई जाते हैं इसके अलावा कई ऐसी बीमारियां जो युवा वर्ग में बहुत ज्यादा देखने को मिलती हैं जैसे कि हम लोग देखे एंग्जाइटी या डिप्रेसन इस तरह की विमारियां युवा वर्ग में काफी ज्यादा होती है और इसके साथ वर्दों की अगर हम लोग बात करें तो वर्दों के अंदर भी डेमेंसिया जिसमें भूलने की विमारी हम लोग टेते हैं डेमेंसिया बहुत ब़ला कारण ह कई परकर के और दूसरे गंबीर मानसी ग्रोग जिसको हम लोग साइकोसिस कहते हैं यह भी हमें देखने में मिलते हैं तो कोई भी वर्ग मानसी ग्रोगों से अच्छूता नहीं है लेकिन अगर आप यह पूछना चाहरें कि कौन सा वर्ग सबसे ज़्यादा प्रभावित है यह कौन व्यक्ति ज्यादा मानसी ग्रोग के रिस्क में रहता है तो वो व्यक्ति जो परिवार में जिसके उपर ज्यादा दाइत्व या जिम्मेदारियां होती हैं क्योंकि जितना ज्यादा दाइत्व या जिम्मेदारियां होंगी व्यक्ति उसको निभाने के लिए उन का परिवार का साथ से यह जो अर्णिंग परिवार का ज्यादा होता है उसके अंदर ज्यादा इस्ट्रेस तनाव यह डिप्रेसन होने की संभावना ज्यादा रहती है बस्पन से लेर कि एक यह और स्वह जैसे आकने बताया की इसमें कि इसे बिशेश में नहीं मां सकते बचपन से लेके चाहा युवा है चाहे थरिभे लोग bıермunya के हिए चाहे हम एंजयटी की बात करते हैं चाहे uzoda की बात करें चाहे हैं डिमिन्सिय की बात आपस नihi करी तो मैं जानना चाहते हूं कि जैसे सामाने तोर पे सभी लोग मांचीफ्व स्वास्तिसे के इसमें लापरवाईर को बरते हैं उसमें COVID-19 के दौरान क्या परिवर्तन था? आप किस-किस तरह के मानसिक रुगों में आपने इस दौरान विर्दी देखी? निश्ची तरुप से जो COVID-19 का दौर आया है ये बहुत विपरीत परिशिती व्यक्तियों के सामने अचानक आई है और इस विशय में अगर हम कहें कि कुछ आकले भी भारत सरकार की तरफ से जारी हुए हैं कि और WHO की तरफ से जारी हुए हैं कि भविस्व में जो ये एक अनु आकला इस COVID-19 के दौरान ही पूरा हो चुका है मतला मैं आपको ये बताना चाहरा हूँ कि आज से 10 वर्स के बाद जितने अधिक मानसिक रोगी होते वो पूरा इस COVID-19 के दौरान इस एक वर्स लगबग एक वर्स के दौरान इतने लोगों में व्रिद्धी हो चुकी है तो न उनका सिकार बना है इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं कई कारण हैं जैसे हमने देखा COVID-19 के दौरान लौकडाउन हुआ और लोगों का रोजगार चिना लोगों का अपना रोजमर्रा का जो जीवन है जीवन सैली है वो उसमें एकदम अचानक एक बदलाव आया और उस बद व्यक्ति उस बदलाव को स्विकार कर ले उस बदलाव के अनुरूप आगे को चलने लगे तो व्यक्ति एजस्मेंट करता रहता है और व्यक्ति एक स्वस्त मानसिक जीवन जीता है लेकिन इस बदलाव के कारण कई व्यक्तियों के द्वारा इस बदलाव को स्विकार नहीं को हो रही थी तो व्यक्ति एकदम गंभी रूप से एक चिंता की आवस्ता में पहुंच जाता था और उसको डर या भाय होने लगता था कि मैं भी कहीं कोविट का सिकार तो नहीं हूँ तो निश्ची रूप से कोविट नाइटीन के इस दोर में मानसीक बीमारी का ग्राफ आने वाले दस साल में जिस तरह से बढ़ता वो सिर्फ इस एक वर्ज के दोरान बढ़ा है कि अपने बताया कि किस तरह के से कोविट नाइटीन के दोरान सभी लोग के परभावी तवी मानसीक बीचेस कर चिंता उनके मेरही बहे की बहुना काफी थी वास्ताव में किसे दूसरे के बारे में अगर ख़वर हम सुनते थे तो खुद गवरा जाते थे कि हमारा फिचर क किसी तरह करी के साथ अपने अपने आपकर बात करी कि रोजगार जिनका चूटा वह लोग ते काफी परिशान यह जाना जाहते हूं कि वैसे कुछ रोग होंगे जो सभी लोगों होते होंगे क्या महिला कुरुश के जो मानसीक रोग है उनमें क्या लक्षर में बीविननता ह कि किसी भी लिंग भेट के आधार पर मानसीक रोगों के लक्षर में भिननता नहीं की जा सकती है कोई भी ऐसे मानसीक रोग नहीं है जो हम लोग कहें कि यह पूर्सों में ही पाए जाते हैं या कोई भी ऐसे मानसीक रोग नहीं है कि हम यह कहें कि महिलाओं में पाए जाते ह जो व्यक्ति इस बात पर निर्वर करता है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया था, कि जो व्यक्ति जितना जिम्मेदारी लेगा, चाहे परिवार की जिम्मेदारी हो, चाहे समाज की जिम्मेदारी हो, तो उस व्यक्ति में उतना जादा तनाव या उस व्यक्ति को उतना करना पड़ीगा और एक इस्ट्रेस या तरह का सामना कर लेता है तो वो नॉर्मल स्वास्ती की दर्ब को बढ़ता है। अगर वो व्यक्ति आस्ट्रेस या नहीं कर भाता है, तो कुसी भी परिकार का मानसी रूह जिसमनन्स मुखी रूप से anxiety disorder या depression इस तरह के होने की संभावना रहती है जैसे भारती परिपेक्स में अगर हम लोग बात करें कि घर का सारा कार्य आम तोर पर है महिलाओं के उपर ज्यादा जिम्मेदारी होती है तो महिलाओं में depression या anxiety होने की संभावना ज्यादा होती है क्योंकि अगर कोई महिला working भी है तो उसके उपर एक तो work का pressure अपने offices का जो pressure है वो उनके उपर रहता है घर का कार्य उसको करना पड़ता है ये pressure उसके उपर रहता है तीसरा समाज में सामाजी गाईतों का निर्वान भी उसको करना होता है तो ये तीनों pressure उसके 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 आप बच्चों की परवरी से हलांकि सब लोग मिल के इस कार्य करते हैं लेकिन फिर भी हम लोग करें कि महिला उस पर ज्यादा ध्यान देती हैं तो महिला ज्यादा तनाओ की इस्तिती में रहती हैं ऐसा देखने में आए है जी बिल्कुल आपने ये बात बहुत भारती परिपेक्षमक हैं तो शर्ट पर्टी सब सच मालूम पड़ती है क्योंकि हमारा परिवेश ऐसा है जहां पर घर परिवार और बच्चों की जिम्मेदारी एक महिला की जिम्मे मानी जाती है कि वही हो समालेगी अबहरे दोनों क कि दोन आंपने इसकितर दॉन ओज़ती है जहांकि आद घर परिवार प्रेवार सितर ट्रफ जय वोट जाहीं नर तो कहीं ने एकोई भार में पारिवार ने को से उन्रा कम हुआ है कि निसकंदे बीदार्ट갈े ओको तो कहींने कहीं घर में आवेढ़ ने से कहें है उनके ता वो चेंज हो गया है एक तरह से अविवस्तित हो चुके हैं तो इस पारे मैं आप क्या कहना जाएंगे यह मैं आपका बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि इस सवाल का व्यक्तिकत रूप से मैं भी हर दिन लगभग मेरे पास 5-7 तेलिफॉन कॉल्स क्योंकि जिस होस्पिटर में कारे कर रहा हूँ वो अभी कोविट सेंटर बना हुआ है तो वहां हमारी OPDs नहीं चल रही है लेकिन कहीं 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 फॉन के माद्यम से इस तरह के सवाल या इस तरह की परेशानों से जूज रहे अभीवावां को के मेरे पास अक्सर फॉन आते हैं कि सबसे बड़ा एक कार आते हैं आई हैं कि जैसे मातापिताओं के दौरा ये शिकायते हैं बता ही जाते हैं कि बच्चा ओनलाइन के नाम पर मोबाईल या कंप्यूटर इन चीजों को मातापिता से लेता है और उसके बाद पढ़ा ही ना करके अन्य कई दूसरी गतिविद्यम है चाहे वो गेम्स ह या है वो कोई दूसरी इंटरनेट साइट को सर्फिंग करना हो उससे हट करके या कोई सोचल मीडिया हो इस तरह के बच्चे इसका बहुत जादा यूज़ कर रहे हैं तो इसका बहुत जादा यूज़ कर और मातापिता के दौरा जब उसको रोका जा रहा है तो उनके बहुत बड़ा परिवर्टना है क्योंकि जैसा कि हम सभी लोग जानते है कि यह जो आयूवर्ग होता है इस आयूवर्ग के अंदर बहुत अधिक एनरजी होती है और इस एनरजी को हर बच्चा चैनलाइज करना चाहता है और यह कहा भी जाता है कि बच्चे की एनरजी अग बात करें या इस समय सरकार की जो गाइडलाइन है कि बाहर नहीं निकलना है एक सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करना है जिससे कि बच्चे खेलने के लिए पार्क में नहीं जा रहे है या गूमने के बाहर नहीं जा रहे है या मॉल्स में गूमने के लिए या मूवी देखन आधिकानष सव्यक्त बच्चों का घर पर भीत रहा है, तो घर पर भीतने के कारण और बच्चे धे की अनरजी निकल को हिलोरह मार रही है कि एक वो अरव दो कुछ करने को रह नहीं जе है, और इसके साथन माता पिता और बच्चे के आपस के जो संबंध हैं वो भी कही न कहीं से प्रभावित हो रहे हैं और इसी घटनाओं के कुछ दुस्परिणाम भी निकल के आए हैं क्योंकि कुछ suicide cases जो बड़े हैं हमने देखा है कि इस साथ-ाथ महनों में कई इसमें studies भी हुई है और कई calls भी मेरे पास आये हैं उसमें हमने देखा है कि बच्चों के द्वारा भी इस तरह के कुछ खुद को नुकसान पहुचाने या suicide करने के जैसे भी प्रयास किये गए हैं तो निश्ची दूप से बच्चों के ऊपर ये कोविट काल एक बहुत विप्रीद परिसी दिया और बच्चों के मानसी विकास को लेकर के बहुत ज्यादा उस पर दुस्क्रण हो पड़ा है यही है कि परेंट्स के लिए भी ये बड़ी परिशानी का सबब बन गया है और बच्चों के लिए भी बच्चे भी अपने आप में बहुत ज़्यादा असमाय उजित हो रहे हैं वो भी चाहते हैं कि हमारी दिन चर्या अच्छी तरीके से चले वो भी परिशान हैं मजबूर हैं अपने इन हालातों से लेकिन फिर भी हम लोगों को बच्चों को और माबापों को दोनों को मिलके सोरकारी करना होगा पेरेंस को भी थोड़ा बच्चों की इस्तिती को दिहान में रखते हुए उनके जो भाव हैं, उनके अंदर जो घट रहा है उसको भी काफी कुछ समझने के जरूरत है उनकी जगह पर खुद को रखने के जरूरत है ताकि उनके मन की इस्तिती को समझ सकें और उनको समाई जुद करने में मदद कर सकें वहीं पर जो हमारे थोड़े बड़े बच्चे हैं उनकी भी जिम्यदारी बनती है कि हम भी अपने परिवार का जो माहोल है उसको बनाने के लिए परियासरत है और अपने पैरेंस के साथ तोड़ा सा हम लोग एक धंग से पेशानी की कोशिश करें क्योंकि बच्चे अगर कुछ गलत बात करते हैं तो कहीं ने कहीं माँब का भी दिल दुखता है तो दोनों का मिल कारी करने की जरुवत है डोक्टर यूराज मैं एक बात बताए कि पूरे जीवन काल में हर ब्यक्ति कभी न कभी किसी भी तरह का मनो रोग से सामना करता है किसी भी सामय ओभात होती है तो हम यह कैसे जाने कि ब्यक्ति हुआ मनोची किस्ता के जरुवत पढ़ गई है क्या इसका कोई एक निश्यत फेस होता है यह डॉक्साब आपके दोर बहुत अच्छा इस सवाल पूछा गया है क्योंकि मनो रोग के संबन में सबसे महत्मून बात जो है कि कई प्रकार की भ्रांतिया हमारे समाज में फैली हुई है तो आपका इस सवाल काफियत तक उन भ्रांतियों को दूर करेगा कि जहां तक तनाव या विपरीत परिशितियां या तनाव जिनका हम लोग effectively सामना नहीं कर पाते हैं उसके कारण होते हैं और आगे चलके हो गंभीर अवस्ता में परिवर्तित हो जाते हैं तो जैसा आपने भी बताया है कि हर व्यक्ति अपने जीवन में और studies भी हुई है कि हर व्यक्ति अपने जीवन में रोजमर्रा जीवन में कभी न कभी विपरीत परिशितियां तनाव का सामना करता है लेकिन जो व्यक्ति उस तनाव का सामना करने के दोरान उस परिसिति का सामना कर लेता है और उस परिसिति को एडॉप्ट कर लेता है तो व्यक्ति आगे चलके एक healthy mental life को lead करता है लेकिन जो व्यक्ति उस विप्रीत परिसितियों का सामना नहीं कर पाते हैं और उस विप्रीत परिसिति के कारण व्यक्ति के व्योहार में कुछ विसेश प्रकार के परिवर्तन आने लगते हैं जिसमें अगर हम लोग मुख्यव कुछ परिवर्तन हम लोग देखें कि व्यक्त कमी या गिरावट आने लगती है और व्यक्ति कारिक करना ही बन कर देता है तो इस तरह की जब यह अवस्था किसी भी व्यक्ति के जीवन में आती है और यह अवस्था कुछ लंबे समय तक बनी रहती है इसका हम समय भी निदारीत कर सकते हैं कि अगर 2-3 हफते तक का इस तरह की कोई विप्रीद या नकारात्मक परिशिती हम अपने दैनिक जीवन में एक दैनिक दिन चरिया जी रहते और अचानक कुछ ऐसी परिशितिया आई कि हमारे लाइफ में यह नकारात्मक परिवर्तन आ गए और यह नकारात्मक परिवर्तन अगर लगबग 2-3 हफते तक लगातार बने रहते हैं तो निश्चित रूप से हमें किसी ना किसी मांसिक रोब विश्यशक्य की जवरत परती है क्योंकि अगर हम जितनी जल्दी इस तरह की समस्याओं के लिए early intervention अगर हम लोग करेंगे तो इस पर बहुत जल्दी ही हम इस पर काबू पा सकेंगे या इस बीमारी से बाहर निकल पाएंगे अगर हम जितना delay करेंगे क्योंकि यह माना जाता है कि आम तरपर लोग कहते हैं कि समाज में यह बहुतों को होता है समाज में कईयों को होता है तो कई parents या परिवार के लोग या उनको लगता है कि इस तरह की गति विद्या होने पर उनको एक भ्रह्म में चले जाते हैं कि हमारा विक्ति मानसिक रोगी तो नहीं है मतला वो स्विकार नहीं करते हैं मानसिक रोग नहीं मानसिक रोग का मतलब निकले हैं आप लोग को गाली दे रहे हैं यही मानसिक रो चाहिए और वो सलाक कई बार अगर आपकी प्रोब्लम प्रारामिक अवस्ता में है तो दवाईयों की ज़रुवत नहीं पड़ती है काउंसलिंग या कई अन्य साइको तेरेपीज होती है जिनके दौरा आप इससे उबर सकते हैं अगर डॉक्टर को लगता है कि इन चीजों से बहुत फाइदा नहीं हो रहा है और आपको जल्दी प्राइसानी से आराम मिलना है तो उसमें दवाईयों का साहरा भी लिया जाता है कुल मिलना कर आपका जो उत्तर था उसे यह बात सामने आती है कि कहीं न कहीं हम लोगों को शारीजी रोगों की तरह मांसिक रोगों को भी स्विकार करने की जरूरत है हम को यह मानना पड़ेगा मन से कि हम लोग मांसिक रूप से भी अस्वस्त हो सकते हैं जो हमारे दिन परती दिन की जो समशें होती है चिंता समधिय है किसी को अवसाद हो जाता है उन चीजों को हम थोड़ा गंभीर लेने के जरूरत है एक मानसिक अपने मन को स्वस्त रखने में हमारी मदद करते हैं डोक्र साब मैं जानना चाहती हूं कि ऐसे कुछ परमुक रोगों के बारे में आप हम बताएं जिसका अधिकतर लोग सामना करते हैं कुछ मानसिक रोग आप मैं पताईएं बीलकुले, कई ऐसे मानसिक रोग हैं जिनकी संख्यास सबसे ज्यादा होती है जिसके रोगी इस तमाज में या thorac句 मैं सबसे ज्यादा पाई जाते है इसमें इक सबसे बड़ा जो रोग है वो है एंग्जाइटी Anxiety Disorder हम लोग बोलते हैं Anxiety Disorder एक most common disease है जो कि सबसे ज़्यादा पाई जाती है अभी एक विस्तुसास संगठन का एक जो आंकड़ा है उसके अनुसार लगभग लगभग 39 करोड लोग Anxiety Disorder के सिकार है अगर इसमें भी हम लोग अगर आंको और गहरी तो पर देखें तो इसमें महलाओं का प्रतिसत लगभग 33 करोड प्रतिसत महलाएं Anxiety Roads का शिकार है और पुरुसाओं का प्रतिसत इसमें 37% मेल्स है और अभी आपके पुराने प्रतिसत इसमें जवाब मिलिया कि आपने बोला कि कौन लोग ज्यादा रिस्क में है तो इसमें ये चीज़ प्रूब भी हुई कि पुरुसाओं की प्रतिसत anxiety disorder में कम है और महलाओं का प्रतिसत ज्यादा है तो कहीं न कहीं महलाओं ज्यादा तन दूसरा एक हमें और ये जानकारी मिल चेए कि युवावर्ग है वो अत्याथिक इसके दभाव में या इस रोग के ज्यादा गिरफ्त में है इसके तिरिकते 150 मिलियन जिसकी संख्या लगब 15 करोड है उन लोगों को mental health related problems हैं तो निश्ची रूप से आंकड़ा बहुत जो सर्वे है क्योंकि लोग चिपाते हैं लोग खुल कर सामने बहार नहीं आते है तो बहुत कम रिसर्चे होती है लेकिन जोगी रिसर्चे होती है निश्ची रूप से अब बतार है वर्तमान में कि इस चेत्र में मांसिक रोग का दाइरा काफी बढ़ रहा है और इस बिप्रेशन नाम की जो बिमारी है वो दुनिया में सबसे बड़ा मांसिक रोग बनने जा रहा है तो निश्ची रूप से रोजमरा के जीवन में हम देख रहे है कि जिस तरह का परिस्कितिया बन रही है ये परिस्कितिया हमें इंगित करते हैं और हमें अलर्ट भी करते है कि हम अपने मांसिक स्वासकेप्रती अलर्ट रहे हैं सचेत रहे हैं ताकि बविसमें किसी गंभीर मांसिक रोग के हम लोग शिकार ना हो पाए दोक्तर साब अभी हमने देखा कि आपने मांसिक रोगों के बात करी चिंता, अवसाद, OCD इसी तरीके से एक भाय कई तरह की मा COVID-19 का जो दोर चल रहा है, इसमें जो COVID-19 से जो बचने के तरीके हैं, जो उसके रूल रेगोलेशन हैं, उनका एक दबाव लोगों पर है, कि सोसल डिस्टेंसिंग रहनी है, मास्क पहनना है, तो इन दबावों के चलते, तो कहीं ने कहीं लोगों में एक दूरी पैदा हो ग दिरे दिरे कौन से ऐसे मानसी ग्रोग होंगे जिन में वर्दि होने के संभावना है, और उनके प्रत्य हम किस तरीके से सचियत रहें? इस प्रस चापी अच्छा में उड़ रहे हैं, क्योंकि जैसा मैंने पहले भी आपको बता है कि जो मानसी ग्रोग की बिमारिया आज से 10 साल बाद जो आकड़ा होता है, वो पिसले इन 8-9 मेनों में जिस तरह से व्रिद्धी हुई है हमने उस आकड़े को छू लिया है, तो निश्चित रूप से इस COVID-19 के दौरान COVID-19 pandemic के कारण कही तरह के मानसी ग्रोग जिनके आगे और वर्तमान में जो हो रहे हैं, प्लस कोई भी ऐसी आपड़ा हैं जो जीवन में होती हैं या समाज में घटित होती हैं तो उन आपड़ाओं के दूस प्रवाओं आगे चलके सामने आते हैं, जैसे हम लोग अभी अपने उत्राखन की बात करें, तो कुछ वर्स पहले आपने दिखा हुगा है केदारनात की एक ब आपटक से जूड़ होते हैं, उनमें काफी लंबे समय तक का या जो उस आपड़ा के बाद बज गए थे, उनमें भी लंबे समय तक का उसके कई कैसे हमारे सुसिला तेवरी हॉस्पिटल में भी आगे आये थे, जो की पोस्ट्रामेटिक स्टेश दिस ओडर, मतलब कोई भी समय में, 4-6 मेहनों में इस तरह के केसे और ज्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि ये घटना है घटने के कुछ मेहनों के बाद सामने आते हैं, और इसके अलावा पोस्ट्रामेटिक स्टेश दिस ओडर के अलावा एक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हा रही है, वो हा रही है ड्र व्यक्ति को लेता है किसी प्रकार के नसे की तरफ को व्यक्ति टर्ण हो गया और किसी भी प्रकार से चाहे उसको चोरी करनी पड़ी हो चाहे दूसरे तरीके अपनाने पड़े हो व्यक्ति अलग लग प्रकार जो व्यक्ति कम यूज करते थे उनकी संख्या बलगी या जो व जो कोवीड-19 के दौरान बढ़ रही है और आगे चलके इनके बढ़ने के संभावना और जादा है बिल्कुल दॉक्तर ग्राज आपने बहुत सही बात कही है कि बांची ग्रूप जो रोग होता है या कोई हमारी जब आती है तो उस दौरान तो उसका फरक पढ़ता ही पढ़ता है लेकिन आने वाले समय में वो अब्यक्ति के भविश्य को उसके समुदाय को और सांती हमारे देश और समाज को बहुत नम्बी समय पर भावित करती है उससे निपटने के लिए काफी कुछ ब्यक्ति को करना पड़ता है और यहाँ पर हमारा वही मालसिक स्वास्त काम आता है अगर हम पहले से मालसिक ग्रूप से स्वास्त हैं आने वाले समय शाओं का सामना करने के लिए हमारे अंदर वो ताकत हुआ एनरजी है यह हमें समय कात्मा ग्रूप से अगर फिट रहते हैं किसी भी परस्तिती को सामना करने के लिए हम तैयार रहते हैं तो इन महामारी में भी हम लोग थोड़ा बहुत अपनी को एड़स्ट कर सकते हैं इसके अलवा जैसे मैं जानना चाहूंगी कि ब्यक्ति चाहे शारीजिग रूप से स्वस्त हो बीमार हो अगर पूरी तरह किसे स्वस्त भी है तब भी देखा कि है कि वो अपने स्वस्त को फिल भी फिट रखने के लिए कई उपाय करता है जैसे हैं इसके तरह चोटे-मोट भी पूरी जो बीमारे सर्दी जुकाम उगरा के लिए घरलु उपाय अतनाते है या चोटे-मोटे बहार जाके टॉक्डरों से बोलते हैं कि हमीज चोटी-मोटी बीमारों से कैसे बच रहे हैं हमीसा स्वस्ता रहें तो मानसी के लिए बी क्या ऐसे कोई-टिप्स हैं क्या क कोई चोटी मोटी ऐसे उपाय हैं जिनको हम अपना सकते हैं ताकि हम लोग जो आने वाले समय में जो मानसी गुरूप बढ़ने वाले हैं उन तक हम ना पहुंचें और शारीजिक स्वास्ती की तरह हम लोग मानसी गुरूप से भी फिट रहें बिल्कुम जिस तरह से यही चेतना और यही अवेर्नेस आज की कारिक्रम का उद्यस भी है इस तरह के कारिक्रम हमारे इस तरह की चेतना और अवेर्नेस हमारे अंदर पैदा करते हैं क्योंकि जिस तरह से आपने कहाई आप सब कि हम अपने सारीरिक स्वास्त के लिए बहुत ज जटके के उस विप्रीत परिशित से निकल आएं, तो कई ऐसे अपने हम दैनिक जीवन में कई ऐसे कारियों को करके, कई ऐसे तरीकों को अपना करके, हम अपने मानसिक स्वास्त को ठीक रख सकते हैं, और अगर हमारा मानसिक स्वास्त ठीक रहेगा, तो निश्य व्रुप से आ लोग नहीं बदल सकते हैं, क्योंकि स्ट्रेस को चेंज करना हमारे हाथ में नहीं है, जैसा भी COVID-19 आया, किसी नहीं सोचा था कि इस तरह की कोई परिस्टी आईगी, तो जो घटीद होने वाला है या जिसका हमें सामना करना है, वो हमारे हाथ में नहीं है, तो कुछ ऐसी बात अगर हमारा डैनिक जीवन में कुछ नहीं करने के लिए होगा, कुछ हमारे रोजमारा के जीवन का एक टारगेट होगा, या कुछ जो हम अपने डेली रूटीन में कर रहे हैं, उससे हटके कुछ कर रहे हैं, जैसे अभी आप से ही बात हो रही थी, आपने बोला कि आप क्य जीवस को ले करके कुछ बातें आई, तो आपने इस तरह का एक कारिकरम किया, तो अपने उस फिल्ड से हटके कुछ अगर आप करते हैं, तो इससे आपके अंदर एक नहीं चेतना आती है, आपके mental makeup बहुत अच्छा बना रहता है, जिसके करण आप तो कुछ आप जो नया स कुछ न कुछ ऐसा एक target बनाएं कि हमें कुछ नया करना है, कि उसके अनुसार आप पती एक दिन के कुछ target निश्चित करें अपने जीवन में, और जब-जब वो आपके target पूरे होते हैं, तो हमें एक अच्छा अनुभा होता है, और वो अच्छा अनुभा हमारी जीवन मे एक positivity या एक train देता है, और वो सकारात्मक train हमें आगे बढ़ने के लिए एक motivation मिलता है, इसके अलावा आप जैसे हैं, जिस तरके हैं उसको स्विकार करें, चाहे आपके अंदर कुछ कम्या हैं, चाहे आपके अंदर कुछ अच्छाई हैं, क्यों हम लोग क्या करते हैं, अप अपनी कम्यों को भी स्विकार करें, तो कई तरह के tension से हम लोग अपनी जीवन में बच सकते हैं, इसके अतिरिक्त शराब या किसी प्रकार के नसे इत्यादी का हम सेवन ना करें, और सबसे important बात है, सारीरिक स्वास्त ही मानसिक स्वास्त को बढ़ावा दे सकता है, तो अग जो कुछ और alternatives हैं, जिसके अंदर प्रमुक रूप से इस COVID-19 के दौरान भी ये चीज निकल के आ ही है, योगा, relaxation और meditation, ये दो-तीन चीज़ें मानसिक स्वास्त के लिए इतनी important है, जैसे कुछ अमेरिका की अभी studies में पढ़ रहाता है, तो उसमें ये चीज निकल के तो वहा अपने मानसिक स्वास्त को ध्यान देने के लिए कहीं न कहीं ऐसे व्यक्तियों से मिलता है, कहीं न कहीं ऐसे लोगों से मिलता है, जो की humorous type होता है, मतला वह जिनका sense of humor बहुत अच्छा होता है, हासी मजाग करें, अपने बातों को share करें, और अपने लिए कुछ वक्त तो हम कहीं न कहीं, इस ट्रेस को का एक प्रकार से हम बंडल बनाते रहेंगे, तो अगर हम दैनिक जी अमना कोई भी ऐसा दिन रिसाइट करें, चाहिए वीकेंट्स हो काई, या जैसके फॉरंग कंट्री में होता है, वो लोग वीकेंट पर बाहर निकल जाते हैं, तो हम भी अगले आने वाले हफते के लिए एक सकारात्म उर्जा प्रदान करता है, और हम और बेहतर तरिके से अपने कारियों को कर पाते हैं, जी, बहुत अच्छी बात आपने बताई, डोक्टर साब ने जितनी बात बताई उन से निश्यक रुप से हम ये समझने के लिए तयार हैं साम बिननों होता है, सब में अपने अपनी खूबिया हैं, सब में अपनी अपनी कमिया हैं, तो हमें अपने आपको पूरी तरिके से सुईकारना होगा, हमारी कमी को हम पहले कुछ समझें, उस कमी को दूर करने का परियास करें, जो हमारी अच्छाईया हैं, उसको हमारी लिखता जरूर होती है उसको आगे को उजागर कीजिए साथ ही आपने एक बात बहुत बढ़िया कही थी कि लक्ष निर्धारन अगर आपके जीवन में कोई लक्ष नहीं है तो कहीं नहीं है आप मांसिक रूप से अस्वसता के और बढ़ते हैं क्योंकि इनसान के अगर अगर जानते रहें तो इनका संतुलें बनाना हमारे बहुत जरूरी है बहुत अच्छे बात बता रहे हैं काफी ऐसामन कर रहें कि आप से पूशते रहें और तरीके जानते रहें डॉक्टर साब, COVID-19 के दोरान में आपने देखा होगा कि काफी अग्वारोमा पड़ा होगी आत्महत्या के घटना है काफी सुन्नी को मिली पहले भी आत्महत्या के घटना होती थी लेकिन इस दोरान जो कि ब्यक्ति चाहे आर्थी ग्रूप से कहिए कि रोजगार चीनने के व आए दिन हम केवल गरीब तबके की बात नहीं करते हैं काफी अच्छे पड़ेने के लोग अच्छे पोस्ट में लोगते हैं उन्होंने भी आत्महत्या कदम उठाया तो मैं जाना चाहत है कि इस आत्मगाति जो बेहवार होता है अपने आपको जो नुक्सान पहुंचाता ह इसके पीछे कौन से प्रिवर्तिय काम करती है क्या कारण है कि बेहवार होता है कि आत्महत्या करने के सुच्छा है एक बात मैं मैं आपने बहुत अच्छी कहीं कि इस COVID-19 के दोरान आत्महत्या की प्रिवर्ति बढ़ी है हम निश्य दूप सेमने अवगारों के मादियम से पता लगी कि आत्महत्या करने वाले लोगों के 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 संख्या में काफी व्रिद्धी हुली है और इसे निश्य पेपर में काफी आर्टिकल भी हमने निकाले थे लोगों को से करने के लिए अवेर करने के लिए और दूसरा आपने कहा कि हर वर्ग में यह चीज पाएगी जरुनिकी कोई आर्थी रूप से मजबूत है या शक्सम है उसी ने आत्मेत्या किया है कई ऐसे लोगों जैसे कली के मैंने नियूस पेपर में बड़ा बड़ा सर्प्राइज इसके लिए आपने काफी चर्चित नाम भी रहा है हमारे फिल्म अभीनेता सुसान सिंग के दौरा भी आत्मात्या की गई तो कोई वर्ग विशेस में यह नहीं हर वर्ग में इस तरह का पाया जारा है और लोग इस तरह के आत्मगाति कदम उठा रहा है किसी वी व्यक्ति म जो आत्मातिया, आत्मगाति कदम कोई व्यक्ति तब उठाता है जब वो किसी गंभीर प्रकार की अवस्ता में फर्च चुका होता है और उसका सामना करने में वो शक्सम नहीं होता है जिसमें प्रमुक चीजें आपने अभी जिक्र भी किया कि आर्थिक तंगी उसमें बड़ा कारण है और किसी व्यक्ति को जो एक गंभीर प्रकार के मांसी क्रोगों से या गंभीर प्रकार के शारीर क्रोगों से भी कोई व्यक्ति अगर लंबे समय तर जूज रहा होता है तो वो भी परिवार के उपर बोज ना बने इस तरह की भावनाव को ले करके भी वो कोई नियर्स की अगर कोई मृत्य हुए जैसे अभी पिसले हफ्ते मेरे पास एक केस भी आया था कि एक यंग 44 years के मेल ने हलदवानी के अंदर एक आत्मात्या की थी तो उसकी वाइफ मेरे पास आई कि उसके अंदर भी कोई डाइन की तो ने हैं तो उसके अंदर उसको लगा कि मेरा पती चला गया मैं क्या करूंँ जी कर गया तो उसकी बेहन के द्वारा उसको लाए गया उसके हमने काउंसलिंग की और मनोची किसे दौरा उसका फार्मको थेरपी की गई तो अभी काफी अत्य की चीज़ से उबर पाई है और इसके अलावा आपदाएं जो भी वरतमान दौरी COVID-19 भी एक प्रकार की आपदा है इस COVID-19 के दौर में या समाज में किसी तरह की आपदाएं होती है उसके बाद भी आत्मात्या की प्रवती बढ़ जाती है इसके अलावा कुछ गंभीर प्रकार के जो डिप्रेशन होते हैं उसमें आत्मात्या उस तरह के लोग करते हैं एक सीजोफरेनिया नाम की एक बिमारी होती है जिसमें इस तरह के विचार आते हैं, कि मर जा, जी के क्या करेगा, इस तरह की कानों में आवाजें आती हैं, या विचार आते हैं, तो व्यक्ति उन विचारों के कारेंड भी आत्मतिया जैसे कदम उठाता है, इसके आत्मतिया तो कुछ आपने देखा होगा, बहुत impulsive personality के ल अभी तक, आदे गंटे पहले तक, वो सब कुस ठीक था, अचानक किसी बात को लेके उसका परिवार के, या समाज में किसी के साथ कोई विचार आत्मतिया के लेदा, अभी चार दिन पहले, इस हालदानी सहर में आपने सुना होगा कि एक ठेकेदार का एक व्यक्ति के साथ क अचानक एक इंपल्स आती हैं और व्यक्ति आत्मतिया जैसे कदम उठाता है, तो अगर व्यक्ति आत्मतिया कर रहा है, कुछ लोग लंबे समय से सोच रहे होते हैं और आत्मतिया के जैसे कदम उठाते हैं, और कुछ ऐसे इंपल्सिव लोग होते हैं, जो मैंने आपको रोका भी जा सकता है, जैसे आपने भी देखा है, इसका सबसे बड़ा उधारन है कि जब CBSE की दोरा एक help line शुरू की गई है बच्चों के लिए, कि हम पहले से देखते थे कि 10th year 12th जब BOLT के result आ जाते थे, तो उसके बाद आत्महत्याग करने वाले बच्चों की संक्या काफी बढ़ जाते थे, तो CBSE की दोरा एक help line चलाएगी विगत कुछ वर्सों से, और बच्चा अपनी परिशानियों को उस help line के माधियम से निकालता है या व्यक्त करता है, और help line में ज तो निश्य रूप से जो आत्महत्या करने वाला व्यक्ती होता है, यह किसी ना किसी तरह के संकेत पहले देने लगता है, वो अलग रहने लगता है, गुमसुम रहने लगता है, या कुछ इस तरह की बातें घर परिवार चाहे जाने अंजाने करने लगता है, कहने लगता है या जिन्दगी या दुनिया सब विकार है या इसमें जी के कोई फायदानी या मैं इस दुनिया में या इस धर्टी पर में बोज हूँ या इस परिवार में बोज हूँ अगर इस तरह के किसी भी तरह के संदेश किसी भी व्यक्ति के द्वारा हमारे घर पर या हमें सुनाई या पड़ोस में अगर कोई व्यक्ति ऐसी बातें करता हो तो उसको निश्चित रूप से इंटर्वेंशन की ज़रौता है वहाँ पर उसको पहले दो हम कोशिच करें परिवार का सदस्य होने के नाते कि हम लोग उसको बातें करें तो निश्चित रूप से मिलें और आपका ये कदम हमें खुद को परिवार को और समाज को निश्चित रूप से आत्मात्या की दर में कमी आने लगीगी एक बहुत इंपर्टेंट बात में फिर इसको हाइलाइट कर रहा हूँ कि आत्मात्या कनने वाला व्यक्ति कुछ समय पहले सही आत्मात्या कनने के संकेत देने लगता है और इस संकेत वही जो मैंने आपको बताई इन संकेतों को अगर हम लोग समझ पाएं तो निश्चित रूप से हम व्यक्ति का जीवन बचा सकते है काफी महतुपून बात आपने हमको बताई कहीने कहीन कहीन पर हमारे मांजशिक रोग हैं इस गंभीर इस्तिति तक पहुंसने से पहले समल जाएं स्वास्ति के इप्ति हम लोग घ्यान दें उसको गंभीरता से लें और माझसिख स्वास्ति के लिए हम लोग कारी करते हैं। राप आप बिस्तार से आप हमको बता रहे हैं काफी अच्छा लग रहा है। यह मुद्दे काफी बड़े-बड़े हैं, आने वाले समय में इस महां बिस्तार से चर्चा करेंगे, और काफी आप ने विविन परकार के मानसिक ग्रोगों के बारे में हमको जान करें दी, एक देश के नागरिग होने के नाती, आप, मैं या अन्या हमारे जीते भी समाज की गाई है, सदश्णी है, तो रूह मानसिक स्वास्थता के परति हमारे समयारी स्वास्थता में लेखा लेज romanE स्वास्ता के निक काफी निर्वान हो Estim ze mieć be Nepal, आपे बिसके रूह जानता है कि इस healthcare को टेस्समें मान्सिक वाफ को पर दिवसेशन, सेवाइं है कि लिए घर्रत है भुड़्र हों व्हावति आपने हई वाइं व्हात कम पिछे है देश में भुबत कम मान्सिर हो भी से सग्याम कि मान्सिक सवात के लिए कारिग कर सके CDC जिस्ताब से जितनी देश की जनसंग क्या है इसमें काफी कम है तो हर व्यक्ति, प्रति एक व्यक्ति का दाहित्व या कर्टव बनता है क्यों कुछ ऐसे तरीक है, जैसे हम लोगों से बात करें, हम लोगों से मिलें, अपने अंदर एक सामाजिक प्रवर्ति को डवलब करें कि जैसे आपने देखा होगा कई मेट्रोपोलिटन सिटीज में होता है कि हमें यह तक नहीं पता रहता है कि बगल वाले घर में कौन रह रह रहा है जबकि पहले यह था कि बहुत बड़ा-बड़ा महला हुआ करता था और उस महले में दूर दूर तक एक दूसरे के घर जाना, एक दूसरे के सांद मिलना, बैठना, सब लोग सब घर का सदर से एक सांद बैठकर के बात चीज करना, यह सब चीज़ें होती थी तो यह कहीं न कहीं एका की जीवन या एका की परिवार में वह सब चीज़ें खतम होती जा रही हैं तो एक दूसरे की बातों को या एक दूसरे को जो एमोशनल सपोर्ट या एक दूसरे को जो वक्त देने वाली बात है वह सबसे महत्पूर है कोई भी ऐसा व्यक्ति अगर हमें समाज में मिलता है जो किसी ना किसी रूपसे परिसान हो चाहे आर्थी रूपसे परिशान हो चाहे वह इमोस्ट्रेस में हो तो अगर हम लोग उसके साथ बाचीज करें, उसके साथ वक्त बिताएं उसको समय दें या उसकी किसी भी विप्रीत परिसिते में हम किसी भी तरह से चाहे आर्थी रूप से हो चाहे फिजिकल हो चाहे इमोशनल हो उस व्यक्ति के काम आ पाएं तो निश्चित रूप से यह हमारा व्यक्ति के दाइत तो इस समाज के नागरिक होने के नाते हम लोग पूरा कर पाएंगे और इस तरह का हमारा व्यवहार कहीं न कहीं मांसी ग्रोग या कहीं न कहीं आत्मत्य या आत्मगाति प्रवर्ति को भी कम करेगा जैसा कि इस COVID-19 के दोरान भी देखने में काफी आया कि इस नकारात्मक ता इस तरह से हावी हुई थी जैसे किसी पड़ोस म कोई व्यक्ती COVID-19 निकलता था तो हमने देखा इस तरह के आंकले महरे पास आ रहे थे कि हम लोग ने भी ऐसे लोग की काउंस्लिंग की कि परिवा रिस्तेदारी जो दूर दूर रहते हैं वो तो नहीं उस वक्त उनके संपर्क में आ सकते हैं लेकिन जो पड़ोस के लोग भ ुसको उपलब्द करवा सकते हैं एक social distancing के दोरा एक physical distancing के दोरा उन जडरोतों को हम पूरी कर सकते हैं थो एक तरह से emotional या जो भावातमक support है वो भावातमक support कही ना कही कि इस समाज में कमारी निकल के आ रहे है और यह भावतमक support अगर हम लोग बड़ायें या जो एक दूरी हम लोगों ने एक दूसरे के पृति बना दिये है उस दूरी को अगर हम लोग कम करेंगे तो निश्ची रूप से हम अपने करतव्यों में कि हम असीक स्वासत के आलावा सारी स्वासत इसके अलावा एक अछे समाझ को बनाने में हमारा ये वेवार एक सकारात्म कदम निबा सकता है. जी, बिल्कुल. बहुत बड़ी आपने बात कही है, क्योंकि हम लोग सामाजी प्राणी हैं, और समाज को हमारी जरुरत है, हमें समाज के जरुरत है, बिना समाज के हमा अपना अस्तुतिश विकारनी कर सकते हैं, तो जरुरी है कि हम सभी लोग आपस में मिल चुलकर इस महामारी का सामने करें. डॉक्टर साथ, जैसे कि आपने देखा कि मेंटल हेल्थ डेज जो अक्टूबर में मनाया जाता है, उसके थीम पर भी अगर बात करते हैं, तो उसका भी उद्धिश यही है कि मानसिक स्वास्ते के प्रतीच जारुपता ला सकते हैं, साथ ही हम आने वाली महामारी के लिए तैयार इसमें रहें, तो इसमें ग्रेट इंवेस्मेंट की बात की गई है, तो आप, हम किस थारिके से लोगों में मनसिक स्वास्ते के प्रतीच जारुपता ला सकते हैं, एक परिवार की क्या भूमिगा हो सकती है, हमारा जो समुदाइ है, इसके क्या भूमिगा हो सकती है, जिस पर गोड़ परकास राटी है, बिल्कुल, सबसे बड़ी बात है कि जैसे मैंने पहले वेक्टेब में भी बताया आपको कि हम एक सामाजिक प्राणी होने के नाते जो हमारा रोल है, जो हमारे जिम्मेदारियां, अगर हम उनको निभा पाएं तो निश्चित रूप से हम अपने कर्तव, इस कर्तव के सकता है, उसमें हम काफी हद तक कम्यां ला सकते हैं, तो इस कम्य में जो इस तरह की एक गोस्ती हम लोग आयजीत कर रहे हैं, यह गोस्ती से लोगों के अंदे एक जागुकता पैदा होती है, जिससे हम इस विशाय के बारे में बात कर पाएं, पुराने वर्स काई लेटर स् समझें, तो इसी तरह की थीम वह के द्वारा पुतिवर्स निकाली जाती है, इसी प्रकार इस तरह की थीम या इस तरह की वर्क्सॉप के माधियम से, न्यूस्पेपर के माधियम से, या समय समय पर न्यूस्पेपर में मांसिक रोग की जानकारियां निकाल करके, अगर हम ब इस समय एक महत्पूर चीजा है जागुर्टा की कमी जैसा अगर हम इस परवती छेत्र की बात करें या पूरे हिंदूस्तान में यह चीजा है और जग भी चीजा होती है कि मानसी रोग को अभी भी कहीं ना कहीं उपरी हवा या भूत पिचास का साया माना जाता है तो लोग के इस ब्रह्म को तोड़ना सबसे महत्पूर है क्योंकि हमारे पास भी जो रोगी आते हैं वो अपना काफी हद तक पैसा या काफी हद तक समय बरबाद उनका हो चुका होता है काफी लंबे समय तक उपरी हवा को दूर करने के लिए प्रयास या उपाय करते हैं जिस पहचानने के बाद अगर हम चिकित्सी इसमें साहिता लें तो निश्ची रूप से हम रोग को एक समय पर हम लोग नियंतरन इस्ताभीत कर सें क्योंकि आगे चलके अगर इसी तरह के रोग आप देखते हैं जिस तरह से रोड में कई तरह के मांसी रोगी घूमते हैं तो कही समाज या देश के उपर एक प्रकार का बर्डन बनता चला जाता है तो हम अपनी प्रतेग रिखती अगर अपनी जिम्मेदारियों को निबाते रहेगा तो हम इस रोग पर काफी कम समय में ही नियंतरन पा सकते हैं इसके बारे में हमें बात करना जो सबसे महत्मून बात है अभी इंडियन साइकेटिक सोसाइटी ने एक सर्वे भी किया था और उस सर्वे में उनोंने बताया था कि जो लॉगडाउन में मानसी रोग जो हैं लगबग 20% बढ़ गए हैं तो जब इतना हम कम समय देखें पिसले 7-8 मेनों में ही अगर हम देखें कि मानसी रोग की संग तो उसके फल्सुरूफ भी मानसी रोग जो पहले से रोगी थे उनका रोग बढ़ हैं और जो रोगी नहीं थे इस प्रकार के विप्रीत परिसीती उत्पन्न होने के कारण वो किसमें किसी तनाओ के संपर्ख में आए और तनाओ के फल्सुरूफ व्यक्ति मानसी रोगी बन कि जिसके व्यवहार में जिसकी आदतों में एक लंबे समय से परिवर्टन आता जा रहा है अगर हम उसको हम लोग हेल्प दें उसके लिए चिकिसी सायता उपलब्द कराएं तो हम इस भाविश में जैसा कहा गया है कि 2020 में WHO ने पहले ही इसको गोस्ना किया कि 2020 में डिप्रे क्या देश को बताएं कर देश के लिए हैं उनकी ने पुछ ने को समयशा का समयदान आज के दिन हुआ होगा और इस तरीके से हम लोग भविशी में भी इन ही मांसिक मुद्व पर बातचीत करेंगे और विस्तार से करेंगे आप हमारे साथ हमेशा बने रहे हैं डॉक्टर आपने हमको बताया कि अमारी खुद के क्या इमें अपने परति, अपने समाज के परति और देश के प्रति, आपने बह्मुली समय से हमारे अपने समय निकाला, बक्ते अप्ता निकाला भुह भुहें यहाँ आपके बहुत जखिर आने वाले समय मे आप le din बहुत बहुत देनवाद में और Dr. Sita और उत्रांचल उपन उनिवसिटी का बहुत बहुत देनवाद जो इतने मेहपून विशाय पर क्योंकि आज इस विशाय में बात तक नहीं होती है बहुत कम बात होती है बहुत कम चर्चाय होती है अन्य स्वास को लेकर के हम दो काफी च कर सक्षाइन य तननी सांदरी इस कारेक्रम का है जिसे कि व्यक्तियों के अंदर समाज में फैलने मानसीक विमार्यों पर हम लोग ने अंतरन कर सके ह। और एक सवस्ट सार entren windows and sucking हम लोग व्याठीव कर सकें बहुत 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 दोस्तों आपने देखा मानसेख स्वास्ते के कई मुद्दों पर हम लोग ने आज बात चीत करी डॉक्टर रियुराज पंत से जैसा कि इस वर्षी की जो मैंतल हेल्टीडे की थी मैंतल हेल्थ फॉर और जिसम जरूरी है कि सभी जागरुकता इसमें फेलाई जाए जाए और जागरुकता फेलाने के लिए जरूरी है कि कोई एक व्यक्तिकत संस्ता नहीं गल्कि हम लोग सरकार हो चाहे मीडिया हो चाहे हमारे स्वास्त संगठन हो या सेक्षिक संगठन हो हम सभी मिलकर एक मंच पर आक के जो लाब उतायक है बाते हैं जो मांसी स्वास्त का लाब है वो प्रतिक ब्यक्टे तक पहुंच सके आज के लिए इतना काफी आने वाले समय में इनहीं मुद्धु पर आपसे फिर से बाचियत करेंगे धन्यवाद